दोस्तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब से कुछी समय में रूस के लिए निकलने वाले हैं 22 अक्टूबर से 24 अक्टूबर तक ब्रिक्स की सोलवी समिट रूस के कजान सहर में होने वाली है पांच देसों का ये समू जिसमें भारत, ब्राजील, चाइना, रश्या और साउथ अफरीका सामिल है अब इस संगठन में कुछ नए देस जिसमें इजिप्ट, इथोपिया, इरान और यूएई सामिल हो गए हैं ये इनकी पहली ब्रिक्स समिट होने वाली है वहें सब देसों के लावा कुल 30 देसों ने इस समिट में आने का फैसला लिया है और ये एक बड़ा वर्ल्ड इवेंट होने जा रहा है और इसी को लेकर अब काफी इंट्रेस्टिंग खबरे निकल कर सामने आ रही है दरसल अगर ब्रिक्स समिट से रूस को कुछ भी गेन करना है तो उसे भारत और चीन को एक टेबल पर लेकर आना ही होगा फिर चाहे अमेरिका के खिलाव डी डॉलराइजेशन की मोहीम हो ब्रिक्स देसों के साथ व्यापार हो या फिर ब्रिक्स करनसी का फॉर्मेशन हो अगर भारत चीन दोनों एक पेच पर नहीं आते तो ये सब संभाव नहीं हो पाएगा और ब्रिक्स समिट पूरी तरह से फेल हो जाएगा जो की रूस बिलकुल भी नहीं चाता यही कारण है कि रूस के विदेस मंतरी सरगेव लेवरव की तरफ से कहा गया है कि RIC यानि कि भारत रूस और चीन का जो ये समू है ये अभी भी एक्टिव है और तमाम बाधाओं के बावजूद इसके उपर तीनों देसों के द्वारा काम किया जा रहा है रूस लगातार कोशिश कर रहा है भारत और चीन को साथ में लाने की वहीं खबरे ऐसी भी सामने आ रही है कि भारती प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी और चीन के राष्टपती सी जिन्पिंग की one-to-one मिटिंग भी रूस के अंदर हो सकती है और ये arrangement भी रूस ही कर रहा है हाला कि भारत की प्रधान मंतरी तब तक नहीं मिल सकते जब तक भारत और चीन के बीच में जो बॉर्डर इशु है वे खत्म नहीं होता और यही कारण है कि भारत और चीन के बीच में बॉर्डर इशु को लेकर भी एक बड़ा agreement हो गया है जो की इशारा करता है कि हो सकता है कि इस बार भारती प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी और चीन के राष्टपती की मुलाकात रूस के अंदर हो जाए आप बकायदा स्क्रीन पर एन आई का आर्टिकल देख सकते हैं जिसमें लिखा हुआ है दरसल ब्रिक सिखर समेलन से पहले भारत और चीन के बीच पैट्रोलिंग और बॉर्डर डिस्प्यूट पर एक समझोता हुआ है विदेश सचीव विक्रम मिस्री ने प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की रूस यात्रा से पहले एक विसेश प्रैसवारता में इस समझोते की जानकारी दी उन्होंने कहा कि चीन के साथ हुई बाचीत के बाद LAC पर गस्त के बारे में सहमती बन गई है इस समझोते से 2020 में पूर्वी लद्दाक में चीनी सेना की कारवाई के बाद जो तनाव बढ़ा था उसे कम करने और समधान की जिसा में बड़ा कदम उठाया गया है भारत के विदेश सचीव की तरफ से बताया गया कि भारत और चीन के बीच Working Mechanism for Consultation and Coordination यानी WMCC और सैन्ने कमांडरों के इस तर पर कई दौर की बाचीत हुई इन बैठकों के माध्यम से पहले भी कई स्थानों पर तनाव खत्म किया गया था हाला कि कुछ स्थानों पर इस्तती अभी तक पूरी तरह समानने नहीं हुई थी लेकिन अब कई हपतों की चर्चाओं के बाद LAC पर गस्त के बारे में स्तेहमती बन गई है जिससे दोनों पक्षों के बीच तनाव कम होगा और समस्या का समधान निकलेगा हाला कि ब्रिक्स सम्मेलन के दोरान भारती प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और चीनी राष्टपती सी जिन्पिंग की दिपक्षे बैठक की कोई अधिकारिक जानकारी अभी तक नहीं मिली है लेकिन इस समझोते से दोनों निताओं की बीच बैठक की संभावना भी पिछले महीने हुई WMCC बैठक के बाद कहा था कि दोनों पक्षों ने LAC पर इस्तती पर खुले और सकारात्मग विचारों का आदान प्रदान किया जिससे मतबेदों को कम करने और लंबित मुद्दों का जल्दी समधान निकालने की दिसा में सहमती बनी है इसके अलावा दोनों देशों ने सीमा छित्रों में सांती बनाए रखने और दिपक्ष समझोतों का पालन करने पर भी सहमती बनाई है वहीं जिस तरह की खबरे ब्रिक्स समिट से इस समय निकल कर आ रही है इससे पूरा वेस्ट में डर का महौल है क्योंकि 24 बड़े लीडर और 32 देश के प्रतिनिधी इस सम्मेलन में सामिल होंगे जो की एक बड़े संगठन की नीव रख रहा है जो की वेस्टन देशों को परिशान भी कर रहा है हाला कि ब्राजील के प्रेसिडेंट की तरफ से इस सम्मेलन को कैंसिल किया गया है उसके पीछे जो कारण बताय जा रहा है वे ये भारत के विदेश सचीव की तरह इस कुश्चन को टाल दिया उनके द्वारा कहा गया कि अगर ऐसा कुछ भी होता है तो इसके बारे में हमारे द्वारा आपको जानकारी दे दी जाएगी बरहाल रूस में होने जा रही इस ब्रीक सम्मेलन से जो भी खबरे निकल कर सामने आए कि हम वीडियो लेकर हाजित हो जाएंगे अगर आपको फॉरेंड पॉलिसी और डिफेंस से जुड़ी ऐसी वीडियो पसंद है तो नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर बैल आइकन को दबा ले जिससे हमारी डेली डिफेंस और वर्ल्ड अफेर से जुड़